हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? तो एमपी के राउंड टू की पूरी डिटेल आ चुकी है, चॉइस फिलिंग से लेके उसका वीडियो भी डला हुआ है, चॉइस फिलिंग की डेट वगैरह जो बढ़ गई है। तो इसके बाद अब बहुत से बच्चे ये जानना चाह रहे थे कि vacant seat आने के बाद ऑल इंडिया कोटा से जो सीट स्टेट को लौट के आ गई हैं और जिन बच्चों ने ऑल इंडिया कोटा में ले लिया है और फिर स्टेट में वो राउंड वन में ले चुके थे, उन्होंने जो सीट छोड़ी हैं, तो टोटल मिलाकर 310 के आसपास जो सीटें आ गई हैं अब। <clears throat> उसके बाद राउंड टू के कट ऑफ में क्या फ़र्क पड़ने वाला है, इस पर डिस्कस करेंगे। तो जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे। <coughs> चलिए तो शुरू करते हैं। तो देखिए एमपी का जो राउंड वन का कटअप था, सबसे पहले उसको एक बार देख लें। तो इसमें अनरिजर्व का सैंतीस हज़ार सात सौ पंद्रह ए I R तक पाँच सौ सड़सठ नंबर पे गया था। ई डब्ल्यू एस का चालीस हज़ार पाँच सौ बासठ तक, ओ बी सी का अड़तीस हज़ार के आसपास पाँच सौ छियासठ पे, एस सी का एक लाख तैंतालीस हज़ार फोर थ्री नाइन पर और एस टी का दो लाख संतानवे हज़ार थ्री वन सिक्स पर। ये कटअप फर्स्ट राउंड का गया था। तो <clears throat> अब राउंड टू के एनालिसिस के पहले कुछ चीज़ें देख लें कि इसका एनालिसिस कैसे करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं अपन कि जो ऑल इंडिया से सीटें आ गई हैं और जो बच्चों ने सीटें छोड़ी हैं उसके बाद क्या कंडीशन है। देखिए आप यहाँ पे सबसे पहले आप विदिशा का देख लें, सोलह सीटें टोटल खाली हो गई हैं। बीएमसी में सात, छिंदवाड़ा में छः, गजराज मेडिकल में ग्वालियर में छः, गणेश मेडिकल में सत्ताईस, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज दतिया में पाँच, खंडवा में दो, रतलाम में दस, शहडोल में आठ, शिवपुरी में पाँच, इंदौर में तेरह, जबलपुर में तेरह, रीवा में बारह और ये डेंटल की आठ हैं, इसको हटा भी दें अपन तो ये अपना फिगर बन रहा है। तो ये टोटल फिगर जो बन रहा है वो ये ऑल इंडिया से आई हैं सीटें और टोटल फिगर जो बन रहा है वो बन रहा है तीन सौ दस के आसपास। जो टोटल सीटें आई हैं, सीट वेकेंट भी अपन देख लेते हैं, vacant seat पोजीशन देख लेते हैं तो उससे पता चल जाएगा। ये देखिए आप, ये फाइनल vacant seat है जो तीन सौ दस आई हैं, ये तीन सौ दस आई हैं टोटल। अब इस हिसाब से देखें आप तो विदिशा में ट्वेंटी नाइन सीटें खाली हैं, सेवनटीन सागर में हैं, थर्टीन छिंदवाड़ा में हैं, ग्वालियर में नाइनटीन है, भोपाल में थर्टी सिक्स हैं, फोर्टीन है, थर्टीन है, शिवपुरी में ट्वेल्व हैं, इंदौर में चालीस हैं, जबलपुर में इक्कीस हैं। ये सब मिला के तीन सौ दस का जो फिगर बन रहा है।
अब कुछ बच्चे फ़ोन करके पूछ रहे थे, उनको ये लग रहा है कि हमें ये सीटें मिल सकती हैं, तो आपको ये सीटें नहीं मिलेंगी। जो क्रम है वो आपको बता दूं कि इंदौर जैसे हैं तो बहुत से बच्चे जिनको भोपाल या जबलपुर या रीवा मिला होगा, वो उन्होंने अपग्रेडेशन के लिए इंदौर डाला होगा, तो इंदौर सबसे पहले उनको मिलेगा। फिर इसके बाद जिनको, जिनको सागर मिला होगा, छिंदवाड़ा मिला होगा, उन्होंने ग्वालियर जबलपुर के लिए डाला होगा या भोपाल के लिए डाला होगा तो उनको मिलेगा। इस प्रकार से जिसको दतिया मिला है, भोपाल खंडवा मिला, उसने अपग्रेड के लिए डाला होगा। तो लास्ट में जो है शिवपुरी, शहडोल, रतलाम, खंडवा, इनकी सीटें ही बचेंगी जो मेरिट हो चुकी थी 567 मार्क्स तक। उसके नीचे जो सीटें बचेंगी या जो सीटें अब बच्चों को मिलेंगी वो 567 के बाद वो शहडोल, शिवपुरी, रतलाम जो नए कॉलेज हैं इनकी ही सीटें मिलेंगी। तो चलिए अब अपन देख लेते हैं कि क्या संभावना बन रही है राउंड टू में। अच्छा, राउंड टू के कटअप के पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि ये एक्सपेक्टेड है, मतलब पोजीशन को देखकर लग रहा कि इसके आसपास कहीं जाना चाहिए। फाइनल कटअप तो जब आएगा तभी पता चलेगा, तो ये एक्सपेक्टेड है। अभी हम मान रहे हैं कि इतने के आसपास जा सकता है, इससे कम भी जा सकता है, थोड़ा बहुत बढ़ भी सकता है। चलिए, और आप कोई इंडिविजुअल क्वेश्चन आपका है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर पूछ सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद। तो चलिए शुरू करते हैं कटअप को, अपन बताते हैं सेकंड राउंड का कटअप जो आप जानना चाह रहे हैं। तो ये देख लीजिए आप, सेकंड राउंड का जो कटअप है वो हमारे हिसाब से एमपी का 43,000 अनरिजर्व का 559 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस का 41,535 561 के आसपास, ईडब्ल्यूएस को हम ऊपर मान रहे हैं, fourteen thousand, forty two thousand five hundred five five nine OBC का, one lakh fifty two thousand seven one seven four twenty nine S C का और 3,10,000 के आसपास एसटी का। ये कटअप हम मान रहे हैं, कटअप इसके आसपास रह सकता है राउंड टू का। अगर आपको लगता है कि ये सही है तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखें, अगर आपको लगता है कि इससे ज़्यादा जाएगा, कम जाएगा, तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखें। इंडिविजुअल अगर आप जानना चाहते हैं अपग्रेड के लिए क्या करना है, चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, तो भी आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thanks for the watching, please subscribe our channel.